नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं आपका साथी राजपाल स्वागत करता हूं सभी नौजवान और विद्वान साथियों का Study Exam Academy में। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब की प्रत्येक क्लास और अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। साथियों, राजस्थान सीईटी का एग्ज़ाम है और सीईटी एग्ज़ाम को लेकर ही हम कुछ महत्वपूर्ण सवाल करेंगे जो कि आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो सभी साथी जुड़ जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। और इसकी पीडीएफ वगैरह आपको अपने Study Exam Academy के टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी, तो उसमें आप ज़रूर जुड़ जाएं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। पहला सवाल साथियों आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, जिस भी विद्वान साथी को उत्तर आ रहा है नीचे कमेंट करें। कुल स्थलीय सीमा का कितना प्रतिशत भाग राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा है? अठारह पॉइंट जीरो सात, इक्यासी पॉइंट तिरानवे, बहत्तर पॉइंट अंठानवे, छिहत्तर पॉइंट छियानवे। कुल जो स्थलीय सीमा है राजस्थान की, कुल स्थलीय सीमा का कितना परसेंट भाग राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा है? देखो राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी है, सबसे पहला सवाल तो आपसे यही पूछा जाएगा, तो ध्यान रख लेना, बेसिक सवाल है। 5920 किलोमीटर। ये क्या है भाई? राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा है, जिसमें से 1070 किलोमीटर अपनी क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा है पाकिस्तान के साथ में, जो कि भाई अंतर्राष्ट्रीय सीमा की कितनी है, कुल स्थलीय सीमा की अठारह पॉइंट जीरो सात परसेंट, अठारह पॉइंट जीरो सात परसेंट कुल स्थलीय सीमा है। और अंतर्राज्यीय सीमा कितनी है? अंतर्राज्यीय सीमा है 4850 किलोमीटर। अंतर्राज्यीय सीमा राजस्थान की 4850 किलोमीटर है, जो कुल स्थलीय सीमा का कितना है भाई, इक्यासी पॉइंट नाइन थ्री परसेंट। तो जो साथी भी उत्तर दे रहे हैं, I hope बहुत ही शानदार आप सभी साथियों का करेक्ट आंसर आ चुका है। नेक्स्ट अगला सवाल है कि निम्न में से कहां पर सूर्य की सबसे तिरछी किरणें पड़ती है? राजसमंद, बाड़मेर, नागौर और पाली। अब देखो कितने सवाल लोग यहाँ पर गलत उत्तर देते हैं। सूर्य की सबसे तिरछी किरणें, साथियों यहाँ पर सीधा सवाल पूछा जाता है कि राजस्थान में सूर्य की सबसे सीधी किरणें कहाँ पड़ती है, तो सभी आंसर देते हैं यहाँ पर बांसवाड़ा। सभी उत्तर क्या देते हैं भाई? बांसवाड़ा। बांसवाड़ा में ध्यान रख लेना सबसे सीधी किरणें पड़ती है सूर्य की। और यहाँ से जितना हम उत्तर दिशा की ओर जाएंगे सूर्य की किरणें क्या पड़ेगी भाई? तिरछी पड़ेगी। इसलिए सबसे ज्यादा तिरछी किरणें कहाँ पड़ती है? श्री गंगानगर में। और श्री गंगानगर ऑप्शन में नहीं है, तो अब क्या उत्तर दोगे? तो सबसे यहाँ पर उत्तर दिशा में कौन सा जिला हो जाएगा? नागौर हो जाएगा। तो जो साथी सी आंसर दे रहे हैं नागौर, उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर होगा भाई।
नेक्स्ट अगला सवाल, कौन सा जिला सर्वाधिक जिलों की सीमा बनाता है? पाली, टोंक, जयपुर ग्रामीण या दौसा। अब देखो राजस्थान का भूगोल है वो पूरा बदल चुका है, पहले वाला सिस्टम नहीं रहा है कि वैसे आप पहले की तरह तुक्का मार दो कि सर पाली आठ जिलों के साथ बनाता है, तो आपका उत्तर गलत हो जाएगा, क्योंकि अब अपना भूगोल है वो बदल चुका है। तो राइट आंसर हो जाएगा भाई जयपुर ग्रामीण। जयपुर ग्रामीण सर्वाधिक दस जिलों के साथ में ये सीमा बनाता है। कितने जिलों के साथ में? दस। किस किस के साथ में? टोंक, दौसा, अलवर, कोटपुतली, बहरोड, नीम का थाना, सीकर, डीडवाना, कुचामन, अजमेर, दूदू और जयपुर शहर, दस के साथ। चलो किस किस का करेक्ट आया भाई? नेक्स्ट अगला सवाल, निम्न में से कौन सा एक अंतर्वर्ती जिला है? भीलवाड़ा, बूंदी, कोटपुतली या सवाई माधोपुर। देखो अंतर्वर्ती जिला कौन सा होता है? जिसकी सीमा ना तो किसी राज्य के साथ लगती है ना किसी देश के साथ, यानी अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों सीमा नहीं लगती है। तो इनमें राइट आंसर होगा भाई बूंदी। कौन सा है? बूंदी। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला सवाल, राजस्थान की उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम की रेखाएं आपस में काटती है। उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम ये रेखा आपस में कहाँ काटती है? नागौर, अजमेर, पाली या राजसमंद। तो ये काटती है साथियों नागौर जिले में, क्योंकि सबसे बीच में जिला कौन सा है? नागौर है। ये आपको ध्यान रख लेना है। यदि आपको पूछे कि अक्षांश व देशांतरों के आधार पर राजस्थान का सबसे मध्यवर्ती जिला कौन सा है, तो नागौर। और नागौर जिले की मेड़ता तहसील का गांव है लामपोलाई। राजस्थान के नागौर जिले की एक तहसील है मेड़ता। मेड़ता का एक लामपोलाई गांव है जो कि राजस्थान का सबसे मध्य बिंदु है। तो ये आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। अगला सवाल लेते हैं, राजस्थान के किन जिलों की सीमा गुजरात से मिलती है? सांचौर, डूंगरपुर, जालोर या बांसवाड़ा। जिस भी साथी को जवाब आ रहा है, इसका उत्तर आ रहा है, जल्दी से कमेंट करें भाई। राजस्थान के किन जिलों की सीमा गुजरात के साथ में मिलती है? साथियों गुजरात के साथ में राजस्थान के टोटल कितने जिले लगते हैं? छह जिले लगते हैं। उनमें एक सांचौर हो गया, ठीक है, सांचौर आ गया, उसके बाद में डूंगरपुर भी आ गया, बांसवाड़ा भी आ गया, जालोर नहीं है क्योंकि जालोर में नया जिला यहाँ पर बन चुका है सांचौर।
और कौन कौन से हैं? एक अपना बाड़मेर हो गया, एक यहाँ पर देखो जालोर से अदले, अलग होकर सांचौर बन चुका है, आपको पता होगा कौन सा, सांचौर। तो बाड़मेर, सांचौर, सिरोही, एक सिरोही हो गया, उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। अगला है कि कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? बनास ढूंढ, माही जोजड़ी, लूणी बांडी, साबरमती माजम। यहाँ पर देखो नदियां दे रखी है और उनकी सहायक नदी दे रखी है। बनास की सहायक नदी ढूंढ है, लूणी की बांडी है, साबरमती की माजम है, लेकिन माही की मोजड़ी, मोजड़ी या जोजड़ी, ये जोजड़ी किसकी है? ये लूणी की सहायक नदी है। जोजड़ी किसकी है भाई? ये लूणी नदी की सहायक नदी है साथियों, माही की नहीं है, माही की नहीं है। तो बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। चंबल नदी किस जिले में नहीं बहती? चंबल नदी किस जिले में नहीं बहती है? जल्दी से बताओ देखें। कोटा, बारां, सवाई माधोपुर और करौली। तो साथियों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल यहाँ पर बारां जिले में नहीं बहती है चंबल नदी। कोटा, सवाई माधोपुर और करौली में चंबल बहती है। इसके अलावा बूंदी, धौलपुर और चित्तौड़गढ़, टोटल छह जिलों में चंबल नदी बहती है। राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? सांबर, पंचपदरा, कायलाना, लूणकरणसर। इनमें से मीठे पानी की झील आपको बताना है। तो देखो सांबर, सांबर तो सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, आपको पता है। पंचभद्रा भी हो गई, खारे पानी की है। लूणकरणसर बीकानेर, ये भी खारे पानी की है। तो कौन सी हो गई? कायलाना। कायलाना अपनी मीठे पानी की है, जोधपुर में है। कायलाना कहाँ पर है? जोधपुर में। जोधपुर को यहाँ से पानी सप्लाई होता है। अगला है कि राज्य की किस झील पर नटनी का चबूतरा निर्मित है? सांबर, पिछोला, कायलाना या नक्की झील? राजस्थान की किस झील पर नटनी का चबूतरा बना हुआ है भाई? किस झील पर है? पिछोला झील। पिछोला झील कहाँ पर है साथियों? उदयपुर में है। कहाँ पर है? उदयपुर। सांबर अपनी जयपुर में हो गई। कायलाना अभी हमने पढ़ी पहले, और नक्की झील माउंट आबू सिरोही।
निम्न में से किस जिले में अधिकतम वर्षा होती है? जोधपुर, अजमेर, बीकानेर या सीकर। अब देखो गलती करेंगे सबसे ज्यादा, क्योंकि यहाँ पर सीधा पूछ लिया जाता कि सर्वाधिक वर्षा राजस्थान के किस जिले में होती है, तो सभी यहाँ पर उत्तर क्या देते हैं? झालावाड़ में होती है सर। क्या देते हैं? झालावाड़। लेकिन झालावाड़ ऑप्शन भी नहीं है, तो अभी क्या बताओगे? देखे फंस गए, अबे बूंदा फंसाया रहे। तो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग अजमेर में होती है। कहाँ होती है भाई? अजमेर में। जोधपुर, ये देखो बीकानेर, ये सारे अपने इधर मारवाड़ प्रदेश के जिले आगे, सूखा इलाका आ गया इधर थोड़ा, तो अजमेर हो गया राजस्थान का दिल हद्य। अगले अगला सवाल क्या है कि पन्ना मीणा की बावड़ी कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर, अजमेर, बीकानेर या आमेर। पन्ना मीणा की बावड़ी कठेर जीवड़ा कहाँ पर है? पन्ना मीणा की बावड़ी आमेर के अंदर है, आमेर जयपुर में है। इसका निर्माण किसने करवाया? तो मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। नेक्स्ट है कि गंगनेर की निर्माण अवधि है। गंगनेर की साथियों इसकी निर्माण कब किया गया गंगनेर का, ये आपसे पूछा गया है। 1921-22, 1927 से 32, 1922 से 27, 1932 से 1937 में। गंगनेर का निर्माण कब हुआ? तो निर्माण हुआ था 1922 से 1927 में। जो साथी सी आंसर दे रहे हैं उन सबका राइट है। कौन सा कथन असत्य है? तीर्थों का भांजा मचकुंड, तीर्थों का मामा पुष्कर, तीर्थों की नानी देव देवयानी, तीर्थया तीर्थराज अजमेर। कौन सा कथन असत्य है यानी गलत है? साथियों तीर्थों का भांजा है मचकुंड, बिल्कुल सही है। तीर्थों का मामा पुष्कर, तीर्थों की नानी देवयानी और तीर्थराज अजमेर, ये गलत हो जाएगा। तीर्थराज तो कहा जाता है भाई पुष्कर को। किसको कहा जाता है? पुष्कर को कहा जाता है। तो डी आंसर अपना राइट हो जाएगा। शाम को सभी साथी आठ बजे लाइव जुड़े, डेली लाइव आठ बजे क्लास होगी अपनी। हाँ, अभी सीईटी के लिए है, आगे पशु परिचर के लिए भी चलेगी। कौन सा कथन असत्य है? राजस्थान का नागपुर झालावाड़, राजस्थान की एलोरा कोलवी की गुफाएं, घंटियों का शहर झालरापाटन, पूर्व का जिब्राल्टर उदयपुर। कौन सा कथन असत्य है? देखो राजस्थान का नागपुर यानी संतरा अधिक उत्पादन होता है झालावाड़ में, बिल्कुल राइट है। एलोरा की एलोरा कोलवी की गुफाओं को कहा जाता है जो महाराष्ट्र में है। घंटियों का शहर झालरापाटन झालावाड़ को कहा जाता है। पूर्व का जिब्राल्टर उदयपुर को नहीं कहा जाता। ये आपका क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। झीलों की नगरी है उदयपुर। पूर्व का जिब्राल्टर किसे कहा जाता है? अजमेर को। तो डी आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई? राइट हो जाएगा।
अगला है कि दिवेर का युद्ध कब हुआ? महाराणा प्रताप और मुगलों की सेना के बीच में ये युद्ध हुआ था। जनवरी पंद्रह सौ बयासी, अप्रैल बयासी, अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी, जून पंद्रह सौ बयासी। अब देखो महीना केवल चेंज है, पंद्रह सौ बयासी सबको पता है लेकिन महीना नहीं पता, तो यहाँ पर क्या हो गई भाई? गड़बड़ हो गई है, गड़बड़ हो गई। अब बताओ देखिए अभी कौन सा महीना चल रहा है? अक्टूबर ही चल रहा है, तो अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी में, तो सी आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। भरतपुर में जाट वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? बदन सिंह, सूरजमल जाट, चुंडामन जाट, जवाहर सिंह। भरतपुर में जाट वंश की जो स्थापना, जो संस्थापक कहा जाता है साथियों, वो किसको कहा जाता है? चुंडामन जाट को कहा जाता है। और इन्होंने अपनी राजधानी थुन को बनाया था। किसको बनाया? थुन को अपनी राजधानी बनाया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राज्य की कितनी सैनिक छावनियां, कितनी सैनिक छावनी में क्रांति नहीं हुई? कितनी सैनिक छावनी थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में टोटल छह सैनिक छावनी थी, है ना। छह में से चार सैनिक छावनियों में क्रांति हुई थी। सबसे पहले नसीराबाद में हुई थी, लेकिन दो ही ऐसी सैनिक छावनियां थी जहां पर क्रांति नहीं हुई, कोई विद्रोह नहीं हुआ। कौन कौन सी थी? एक तो थी ब्यावर, ब्यावर अजमेर, और एक थी खेरवाड़ा। ये खेरवाड़ा कहाँ पर है? अभी भी है यहाँ पर। खेरवाड़ा कहाँ पर है? उदयपुर में है, ध्यान रख लेना, उदयपुर में। अगला है कि मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना कब हुई? मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना 1930, 31, 28 या 1927 में। मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना जय नारायण व्यास के द्वारा की गई थी। कब की गई थी साथियों? 1931 में। कब की गई थी? 1931 में। रियासत आयोग का गठन कब हुआ? 1930, 47, 28 या 1950 में। देखो रियासत आयोग के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके अध्यक्ष थे। और इसका जो गठन हुआ था साथियों रियासत आयोग का, वो 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इसका गठन किया गया। कब हुआ था? 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। स्वामी दयानंद सरस्वती राजस्थान आए थे दो बार, तीन बार, चार बार या पांच बार? तो स्वामी जी जो सरस्वती है, दयानंद सरस्वती, महर्षि दयानंद सरस्वती यूनिवर्सिटी अजमेर में है, आए थे वहाँ पर इसलिए है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? तीन बार आए थे। राजस्थान में कितनी बार आए थे? तीन बार।
निम्न को सुमेलित कीजिए, सुमेलित करना है भाई। क्या है? तिलस्मी किला, तिलस्मी किला बूंदी में है। राजपूताने की कुंजी अजमेर, रेगिस्तान का गुलाब सोनार का किला और कुमट दुर्ग सिवाना बाड़मेर। मारवाड़ के शासकों की संकटकालीन राजधानी रहा था सिवाना दुर्ग। सोनार का दुर्ग कहाँ पर है? जैसलमेर में है। राजपूताने की कुंजी अजमेर को कहा जाता है। तो सारे के सारे युग्म यहाँ पर सुमेलित दे रखे हैं आपको पहले से। मामा देव के पूजा होती है पगलियों की, ईंटों की, बैलगाड़ी की या तोरण की। मामा देव के पगलियों की पूजा होती है क्या रे? मामा देव की किसकी पूजा होती है भाई? तोरण की पूजा होती है। हैं, तोरण लकड़ी का होता है। तोरण किसका बना होता है? लकड़ी का बना होता है, जिसकी पूजा की जाती है। निम्न में से असत्य कथन कौन सा है? तेजाजी की पत्नी का नाम पेमल, गोगा जी की पत्नी केलमदे, देवनारायण जी की पत्नी पत्नी का नाम सेडू खटाना, पाबू जी की पत्नी पूलमदे। बताओ देखनी जीवड़ा कहीं हुई। जैसा कि साथियों आप सभी जानते हैं, लोक देवता वीर सत्यवादी तेजाजी की पत्नी का नाम पेमल था। क्या नाम था? पेमल। गोगा जी की पत्नी का नाम केलमदे था। देवनारायण जी की पत्नी नहीं थी सेडू खटाना, ये उनकी माता थी। तो देवनारायण जी की पत्नी का नाम क्या था? पीपल दे था। क्या था? पीपल दे। पाबू जी की पत्नी पूलम दे। तो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। सी यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई? करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सेडू खटाना इनकी माता थी, पत्नी का नाम पीपल दे था। पीपल, पीपल का पेड़ होता है ना। अगला है कि कालबेलिया जाति अपना गुरु किसे मानती है? आचार्य महाप्रज्ञ, जयमलदास, कनपानाथ या भीकण जी। कालबेलिया जाति अपना गुरु किसे मानती है? हाँ, क्या हो जाएगा? कनपानाथ को मानती है। सी आंसर अपना राइट हो जाएगा। राजस्थान में पहली बार सती प्रथा पर रोक लगाने वाली रियासत आमेर, बीकानेर, बूंदी या कोटा। राजस्थान में पहली बार सती प्रथा पर रोक लगाने वाली रियासत कौन सी है साथियों? बूंदी। कौन सी है? बूंदी। कब लगाई थी? 1822 में। शासक कौन थे? विष्णु सिंह। कौन थे? महाराजा विष्णु सिंह। अगला है कि कलाली क्या है? कलाली क्या है? लोकगीत, शराब पहुंचाने वाली जाति, लोक नृत्य, लोक नाट्य। लोकगीत अलग होता है, नृत्य अलग होता है और नाट्य अलग होता है। कलाली क्या है? तो कलाली लोकगीत है। क्या है साथियों? गीत गाए जाते हैं।
अगला है कि किसे राय बहादुर की उपाधि मिली? हीराचंद ओझा, कन्हैयालाल सेठिया, माणिक्यलाल माणिक्यलाल वर्मा या श्यामलदास? कवि राजा श्यामलदास। राय बहादुर की उपाधि किसे मिली हुई थी? हाँ, हीराचंद ओझा को मिली हुई थी। गौरी शंकर हीराचंद ओझा, राजस्थान इतिहासकार, प्रसिद्ध इतिहासकार थे राजस्थान के। अगला सवाल क्या है कि बीजा और माला दो भाग कौन सी जनजाति के हैं? मीणा, भील, सांसी या डामोर? बीजा और माला दो भाग कौन सी जनजाति के हैं? तो साथियों ये सांसी, जो सांसी जनजाति है, इसी के दो भाग अलग अलग जनजातियां हैं। सांसी जनजाति के दो भाग बने हुए अलग अलग, एक तो बीजा हो गई और एक दूसरी माला हो गई। तो आज की क्लास में कितने सवाल थे? तीस। एग्जाम नज़दीक है, कल कल से हम कोशिश करेंगे डेली सुबह और शाम दोनों टाइम क्लास हो, डेली पचास पचास या सौ सौ सवाल हम कवर करें जल्दी से, ताकि आप सभी साथियों का रिवीजन और अच्छे से हो जाए। मॉडल पेपर हम सभी सब्जेक्ट के निकालें। और आपका कोई डाउट है, कोई फीडबैक आपको देना है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं या मुझे व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर सकते हैं eight five two nine one four four zero one six. इसके अलावा आप टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाएं Study Exam Academy में।